नमस्कार दोस्तों, BSTC के रिजल्ट के रिगार्डिंग बड़ी अपडेट सामने आ रही है। दोस्तों आप सभी इंतजार कर रहे हैं कि BSTC का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर कब आने वाला है और साथ ही में दोस्तों इसकी जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है, यानी कि दोस्तों कितने नंबर वालों का दोस्तों यहाँ पर जो है कॉलेज मिलने वाला है। तो आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है एंड जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि दोस्तों आपके BSTC के रिजल्ट की गाड़ी जो है हर अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम कट ऑफ के बारे में दोस्तों थोड़ा बाद में डिस्कस करने वाले हैं कि कट ऑफ क्या रह सकती है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं आपका जो रिजल्ट है वो कब जारी किया जा सकता है। देखिए दोस्तों, दो दिन पहले ही दोस्तों एक न्यूज़ आई थी, हालांकि मैं आपके लिए अपडेट नहीं दे पाया, ठीक है, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ। देखिएगा यहाँ पर लिखा गया है कि प्री डीएलएड का परिणाम जल्द, यानी कि दोस्तों आपका जो आठ अक्टूबर का प्री डीएलएड का एग्ज़ाम हुआ था उसके रिजल्ट का जो परिणाम है नवंबर के पहले सप्ताह तक जारी करने की उम्मीद है, यानी कि नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका परिणाम आ सकता है, ये बोल रहा है ये न्यूज़पेपर। ठीक है, अब इसने दोस्तों क्या कहा है, पिछले वर्ष भी अगस्त में हुई परीक्षा का परिणाम लगभग डेढ़ महीने में जारी कर दिया गया था। इस बार परीक्षा दो माह लेट हुई है, ऐसे में एक बार यानी एक माह में परिणाम जारी करने की बात कही जा रही है। अब प्रदेश के तीन सौ बहत्तर जो है आपकी यहाँ पर कॉलेज है और पच्चीस हज़ार जो है लगभग आपके यहाँ सीटें हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर कह रहा है कि लगभग दोस्तों डेढ़ महीने में रिजल्ट आ गया। डेढ़ महीने में कहाँ है रिजल्ट? मैं आपको बताऊं दोस्तों, आपका जो रिजल्ट है इकतीस अगस्त को आपका एग्ज़ाम हुआ था एंड आपका जो परिणाम है वो आया था सत्ताईस अगस्त को। ठीक है, मतलब कि एक महीने से भी कम समय में आपका जो है रिजल्ट निकाल दिया और यहाँ पर ये न्यूज़पेपर बोल रहा है कि डेढ़ माह में रिजल्ट आया। लो यहाँ पर कैसी गलत बात कर रहे हैं। तो लगभग छोड़ो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप मान के चलें कि कम से कम आप यानी आपका जो रिजल्ट है वो मतलब हाँ एक महीने से पहले आ जाएगा। ठीक है, लगभग आप मान के चले तो पच्चीस दिन के अंदर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। अब दोस्तों आपका जो परिणाम है वो एक्सेप्टेड बात एक्सपेक्टेड बात करते हैं तो आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर अक्टूबर के लास्ट वीक में आने की चांस है या फिर नवंबर के फर्स्ट वीक तक आपका परिणाम जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, इसमें कोई संदेह नहीं है दोस्तों, नवंबर के फर्स्ट वीक तक आपका परिणाम ऑब्वियसली दोस्तों आ जाएगा। एंड अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों बात करते हैं कि कट ऑफ के बारे में, मतलब आपकी जो कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ऑफिशियली दोस्तों प्री डीएलएड जो है अपनी जो कट ऑफ नहीं जारी करता है कि हाँ इतने नहीं, बस आपको सिर्फ अनुमान है कि आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितने नंबरों का जो कॉलेज मिलता है और कितने नंबर वाला कॉलेज नहीं मिलता है। अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों सेफ स्कोर की, तो अगर आपके चार सौ नंबर तक आ रहे हैं ना तो दोस्तों अपने आप को सेफ मानेगा कि हाँ मेरा कॉलेज मिल जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं आपकी जो अलग अलग कैटेगरी वाइज आपकी कट ऑफ निकलेगी। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर जनरल कैटेगरी की, तो अगर आपके जनरल कैटेगरी से हैं तो आप कम से कम दोस्तों चार सौ नंबर लाना अनिवार्य है। अगर तीन सौ नब्बे प्लस भी आ रहे हैं तो हाँ आपको कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन आपको गृह जिले में ना मिलकर कहीं दूर मिल जाए। ठीक है दोस्तों, BSTC की जो कट ऑफ है वो चेक करने के लिए आपको सिंपली गूगल पर लिखना होगा R N study Masala dot com. इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे रखा है। एंड यहाँ पर दोस्तों आप जो है BSTC की जो कट ऑफ है एंड रिजल्ट का जो अपडेट है वो भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो कब आने वाला है। यहाँ पर दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर 2022 की जो कट ऑफ दे रखी है, साथ ही दोस्तों आपको जो 2021 की कट ऑफ दे रखी है, जो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है, जैसे यहाँ पर 21 की कट ऑफ दे रखी है दोस्तों। साथ ही में यहाँ पर जो है 2020 की जो कट ऑफ मार्क्स दे रखी है एंड यहाँ पर दोस्तों 2019 की जो कट ऑफ आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर 2018 की जो कट ऑफ यहाँ पर चेक कर सकते हैं एंड साथ ही दोस्तों आपको जो है 17 के जो कट ऑफ यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इन सभी का जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे रखा है, आर एन स्टडी मसाला का, यहाँ से आप बी एस टी की जो कट ऑफ है वो आसानी से चेक कर सकते हैं। तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स। अगर दोस्तों ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में आप देख लीजिएगा 380 प्लस मार्क्स आ रहे हैं तो आराम से कॉलेज आपको मिल जाएगा, ठीक है। और अगर ये मेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ एंड फीमेल की बात करें तो आप इसमें 5-10 नंबर क्या कर लीजिएगा, माइनस कर लीजिएगा। एससी की बात करें दोस्तों, एससी में अगर आपके नंबर आ रहे हैं, पिछली बार एक विद्यार्थी के 352 नंबर पर दोस्तों कॉलेज मिल गया, ठीक है। तो आप 350 प्लस आ रहे हैं एससी कैटेगरी से तो आराम से आपको जो कॉलेज मिल जाएगा। एंड अगर दोस्तों एसटी बात करें तो 330 प्लस भी आपके मार्क्स आ रहे हैं तो मिल जाएगा, ठीक है। एंड ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 360 से 70 नंबर तक आपको जो आराम से मिल जाएगा कॉलेज। एंड यहाँ पर एमबीसी की बात करें तो एमबीसी की कट ऑफ दोस्तों कम जाती है, 330 प्लस आप मान के चले, ठीक है। तो ये आपकी कट ऑफ रह सकती है। अब ये कट ऑफ दोस्तों ऊपर नीचे जा सकती है, मतलब नॉर्मली आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 350 प्लस जो एस सी एस टी से ऐसे आ रहे हैं एम बी सी से तो नंबर मिल जाएगा। और 400 नंबर तक अगर आपके आ रहे हैं तो आपको आपका जो श्योर जो है सिलेक्शन मिलेगा। बाकी आप कमेंट करके बताएं कि आपके जो है कितने मार्क्स आ रहे हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है दोस्तों। ऑब्वियसली यही कट ऑफ रहती है। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो में डिस्कस कर लिया कि आपकी जो कट ऑफ क्या रह सकती है। एंड दोस्तों आपकी यानी पिछले साल भी इतनी कट ऑफ गई थी, ठीक है, तो ज़्यादा आपको टेंशन लेनी नहीं है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, जिससे कि आपको एग्जाम के रिगार्डिंग जो यानी कि आपका जो रिजल्ट आता है उसकी नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे।